Hello friends, this is Bhavna here, welcome to Let's Crack. तो कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। एग्ज़ाम तो अब काफ़ी बच्चों का हो ही चुका है, कुछ का ही बचा है, जिनका बचा है वो तैयारी करते रहें, प्रैक्टिस करते रहें, ठीक है। एनालिसिस तो मैं कराती हूँ, अब आगे जो पेपर होंगे उनके भी करेंगे एनालिसिस, मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चन भी कर लेंगे। लेकिन हम UPTET का भी स्टार्ट कर रहे हैं क्योंकि जिनका पेपर हो चुका है वो अब UPTET की तैयारी में लग जाएं, और जिन्होंने सीटेट का फॉर्म नहीं डाला था, जो लोग खाली UPTET ही देंगे तो उनके लिए भी बेनिफिशियल है, और जो फर्स्ट टाइम UPTET देंगे, देखो उन्हें पता नहीं है कि किस तरह का पेपर आता है, तो हम एक बार आइडिया ले लेंगे। इसलिए हम डेली टेन टेन क्वेश्चन किया करेंगे कुछ दिन तक, फिर उसके बाद थ्योरी स्टार्ट करेंगे। तो इससे आपको क्या है, एक आइडिया लग जाएगा कि किस तरह के क्वेश्चन कंटेंट में से पूछे जाते हैं, ठीक है। तो आज हम UPTET के क्वेश्चन करने वाले हैं सीडीपी के, तो लास्ट तक बने रहिए, बहुत छोटी सी क्लास होने वाली है और बेनिफिशियल भी होगी और आपको मज़ा भी आएगा। ज़्यादा लंबी क्लास हम करेंगे नहीं, क्योंकि अगर आपने थ्योरी नहीं पढ़ी और इतनी लंबी आप क्लास देखेंगे तो आपको भी बोरिंग लगेगा, ठीक है। तो छोटी सी क्लास है, पूरी देखना और आंसर बताना क्वेश्चंस के, अगर बता सकते हैं तो, ठीक है। देखो कोशिश तो करेंगे ही, है ना भाई, कोशिश तो करनी चाहिए। और वैसे भी थ्योरी तो आपने पढ़ी हुई है सीटेट की, इस तरह से ही UPTET में आता है, बस ये है सीटेट में पेडागोजिकल एस्पेक्ट ज़्यादा पूछता है और UPTET में क्या है, कंटेंट से क्वेश्चन पूछता है कि ये थ्योरी किसने दी है, ये बुक किसने लिखी है, पार्ट्स पूछ लेगा, टाइप्स पूछ लेगा, प्रिंसिपल पूछ लेगा। तो इस तरह के क्वेश्चन UPTET के अंदर देखने को मिलते हैं। तो अगर आप चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें, जिससे आपको जब भी वीडियो आए आपके पास नोटिफिकेशन आता रहे, ठीक है। तो सब्सक्राइब करें Let's Crack को। और अगर आप बीएड के स्टूडेंट हैं, बीएड कर रहे हैं, क्योंकि अब तो फर्स्ट ईयर वाले भी फॉर्म अप्लाई करेंगे, है ना, तो अगर आप बीएड कर रहे हैं तो सब्सक्राइब कर लें कॉलेज विद भावना को, क्योंकि यहाँ भी क्लासेज होंगी, हर एक चैप्टर के हर एक टॉपिक कराया जाएगा, ठीक है, और नोट्स भी प्रोवाइड किए जाएंगे, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं। ये कुछ सोशल मीडिया हैंडल है, अगर आप मेरी पर्सनल लाइफ से जुड़ना चाहते हैं तो मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं, फेसबुक पे फॉलो कर सकते हैं, और अगर टीचिंग रिलेटेड आपको अपडेट चाहिए तो आप फेसबुक के पेज को फॉलो कर सकते हैं, और टेलीग्राम पे तो आप हैं ही, क्योंकि वहाँ आपको पीडीएफ्स मिलती हैं, ठीक है, और यूट्यूब हमारा अपना चैनल है, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं। कुछ क्वेश्चंस मैंने रखे हैं UPTET के। ये 2020 का पेपर है, कब का है? 2020 का। जो 2021 में पेपर हुआ था वो भी उन्होंने प्रीवियस ईयर ही दिया था, बिल्कुल एज it is, बिल्कुल बिल्कुल सेम दिया था, इतना सा भी चेंज नहीं था, ठीक है। तो UPTET वाले ये भी कर देते हैं कि क्वेश्चन डिक्टो भी रख देते हैं, ठीक है। सीटेट में तो इतना होता नहीं है, लेकिन UPTET में क्या है, लैंग्वेज भी चेंज नहीं करेंगे, सीधा क्वेश्चन उठा के दे देते हैं, ठीक है। तो ये कुछ बात हुई। स्टार्ट करते हैं क्वेश्चंस को, आंसर बताइएगा, ठीक है। अगर बता सकते हैं तो बहुत अच्छी बात है, नहीं बता सकते हैं तो कोई बात नहीं, आपको क्या है क्वेश्चंस का आइडिया लग जाएगा कि इस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं, एंड तक बने रहिए। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, Development is a never ending process. This statement is related to which principle of development, यानी विकास कभी न खत्म होने वाली प्रक्रिया है। यह कथन विकास के किस सिद्धांत से संबंधित है, बताइए। देखो ये तो पढ़ाई है, है ना, ग्रोथ एंड डेवलपमेंट वाले चैप्टर में है, ये तो हमने भी किया है। फर्स्ट ऑप्शन है प्रिंसिपल ऑफ इंटीग्रेशन यानी एकीकरण का सिद्धांत। सेकंड ऑप्शन है प्रिंसिपल ऑफ इंटरेक्शन यानी अंतःक्रिया का सिद्धांत। प्रिंसिपल ऑफ कंटिन्यूटी यानी निरंतरता का सिद्धांत। फोर्थ ऑप्शन है प्रिंसिपल ऑफ इंटर रिलेशनशिप यानी अंतर संबंध का सिद्धांत। तो बताइए कौन सा ऑप्शन होगा। भाई क्या है विकास, क्या है, कभी ना खत्म होने वाली प्रक्रिया है, यानी जन्म से पहले ही शुरू हो जाता है और कब तक जाता है, जब तक हमारी डेथ होती है। हमारा विकास क्या है, चलता रहता है। तो विकास क्या है, निरंतर चलने वाली प्रक्रिया है, कभी ना रुकने वाली। तो हम किसके साथ जाएंगे, थर्ड ऑप्शन के साथ जाएंगे कि विकास क्या है, निरंतर चलने वाली प्रक्रिया है, जन्म से पहले ही शुरू हो जाती है जब हम माँ के गर्भ में रहते हैं, और कब तक चलती है, हमारी कब्र तक, यानी जब तक हमारी डेथ होती है हमारा विकास चलता रहता है। भाई मेरे अंदर जो आज समझ है, दस साल बाद ऐसे ही थोड़ी ना रहेंगे, मेरे विचार और और बदल जाएंगे, फिर आगे दस साल बाद और बदलेंगे। तो ये क्या है, विकास होता रहता है, ठीक है। तो थर्ड ऑप्शन हमारा करेक्ट है, प्रिंसिपल ऑफ कॉन्टिन्यूटी, ठीक है। ये 2020 के क्वेश्चन है। आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर टू बताइए। क्वेश्चन नंबर टू, अब देखो आरटी एक्ट तो सभी ने पढ़ा हुआ है, उसी से ये क्वेश्चन है, तो इस तरह के क्वेश्चन आते हैं। सेकंड क्वेश्चन है, through which amendment of constitution education has become fundamental right. संविधान के किस संशोधन द्वारा शिक्षा को मौलिक अधिकार बनाया गया, बताओ भाई। आर्टिकल तो सभी को पता होता है कि कौन से आर्टिकल के अंदर है, है ना, किसको फंडामेंटल राइट बनाया गया। आर्टिकल 21 ए जो कि हमने पढ़ा है, ठीक है। आर्टिकल 21 ए के क्या है अंदर, क्या है, फ्री एंड कंपलसरी एजुकेशन क्या है, सभी को दी जाए, हर बच्चे का अधिकार है कि फ्री एंड कंपलसरी एजुकेशन उन्हें दी जाए, मुफ्त एवं अनिवार्य शिक्षा, ठीक है, फ्री एंड कंपलसरी एजुकेशन। और कितने से कितने साल तक, छह से चौदह वर्ष के बच्चे को मुफ्त एंड अनिवार्य शिक्षा दी जाए। कौन से आर्टिकल के अंदर, 21 के। और अमेंडमेंट कौन सा था, कौन से संशोधन था, बताइए ऑप्शन में। ए ऑप्शन है ट्वेंटी फिफ्थ अमेंडमेंट यानी पच्चीसवां संशोधन, छियासीवां संशोधन, या फिर बाईसवां संशोधन, या फिर बावनवां संशोधन। तो बताइए कौन सा ऑप्शन होगा। तो आर्टिकल 21 ए और छियासीवां संशोधन यानी 86 अमेंडमेंट एक्ट के अंदर ये दिया गया है, ठीक है। तो सेकंड ऑप्शन हमारा करेक्ट है, ठीक है। आगे चलते हैं, आरटीई मैंने कराया हुआ है, अगर आपने नहीं देखा है तो देख लें, अगर जो UPTET के कुछ नए बच्चे होंगे वो भी देख सकते हैं, ठीक है। और चैनल पे अगर नए हैं तो सब्सक्राइब करके जाना भाई, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थ्री बताइए, Instinct theory of motivation was propounded by, यानी अभिप्रेरणा का सिद्धांत किसके द्वारा प्रतिपादित किया गया था? बताओ भाई। ए ऑप्शन है अब्राहम मैस्लो, सेकंड ऑप्शन है मैकडूगल, भाई हिंदी में मैकडूगल ही है, थर्ड ऑप्शन है विलियम जेम्स, फोर्थ ऑप्शन है सिम्पसन। बताइए कौन सा ऑप्शन होगा? इंस्टिंक्ट थ्योरी किसने दी है बताओ भाई। ये दी है मैकडूगल ने। किसने दी है? मैकडूगल ने, ठीक है। अब्राहम मैस्लो ने कौन सी थ्योरी दी है? नीड वाली, ठीक है, जो नीड थ्योरी है वो दी है अब्राहम मैस्लो ने, और इंस्टिंक्ट थ्योरी दी है मैकडूगल ने। तो सेकंड ऑप्शन के साथ हम जाएंगे, सेकंड ऑप्शन हमारा करेक्ट है, ठीक है। सारा कुछ पढ़ेंगे हम डिटेल में, एक बार आप क्वेश्चन देख लीजिए कि किस तरह के क्वेश्चन पूछता है। Question number four, which of the following stages of development is called a unique stage of emotional development by Cole and Bruce? यानी विकास के निम्नलिखित चरणों में से किसको कोल और ब्रूस ने भावनात्मक विकास का एक अनूठा चरण कहा है? बताओ कौन सी एक यूनिक स्टेज है इमोशनल डेवलपमेंट की, जिसमें बच्चे के इमोशंस डेवलप होते हैं, यानी संवेग डेवलप होते हैं, संवेगों का विकास होता है, वो कौन सी स्टेज है कोल एंड ब्रूस के अकॉर्डिंग? बताइए। ए ऑप्शन है अडल्टहुड यानी वयस्कता, सेकंड ऑप्शन है चाइल्डहुड यानी बचपन, थर्ड ऑप्शन है एडोलसेंस यानी किशोर अवस्था, फोर्थ ऑप्शन है इन्फेंसी यानी शैशवावस्था। तो बताइए कौन सा ऑप्शन होगा? भाई क्या है, बच्चे के इमोशंस डेवलप होते हैं फिजिकली, मेंटली, सोशली, सारे संवेग उसके विकसित होते हैं, सारे एस्पेक्ट विकसित होते हैं, तो ये कौन सी स्टेज है? भाई सिंपल सी बात है, बच्चा जब छोटा होगा तभी से ही तो स्टार्टिंग होगी इन चीज़ों की, है ना। दुख, खुशी, गम, सारी चीज़ें उसे छोटेपन से ही पता चलेंगी। तो कहने का मतलब है बचपन यानी चाइल्डहुड। तो ये कौन सी स्टेज है? चाइल्डहुड। इसे क्या है, यूनिक स्टेज इन्होंने बताया है। ये भी पूछ सकता है कि यूनिक स्टेज किसने कहा है इसको, ठीक है। कोल एंड ब्रूस ने बताया इसे यूनिक स्टेज, तो सेकंड ऑप्शन हमारा सही है, चाइल्डहुड यानी बचपन, ठीक है। आगे चलें, क्वेश्चन नंबर फिफ्थ बताइए, इसे तो सारे बता देंगे, है ना। Who gave the theory of multiple intelligence? इस तरह के ही क्वेश्चन आते हैं UPTET में भी और रीट में भी ऐसे आते हैं। बहुबुद्धि का सिद्धांत किसने दिया है बताओ? स्पीयरमैन ने दिया है, गोलमैन ने दिया है, गार्डनर ने दिया है या फिर जॉन मेयर ने दिया है? बताओ भाई बहुबुद्धि का सिद्धांत किसने दिया है? ये तो सभी को पता है कि गार्डनर ने दिया है, ठीक है। इन्होंने क्या है, आठ तरह की बुद्धि पे बात की है, एट टाइप्स ऑफ इंटेलिजेंस पाई जाती हैं। यानी ऐसा नहीं है कि भाई कोई साइंस में इंटेलिजेंस है तो बस वही इंटेलिजेंट है, कोई आर्ट में इंटेलिजेंट है तो आर्ट में इंटेलिजेंट है, ऐसा नहीं है। हर इंसान में कुछ ना कुछ तरह की बुद्धि पाई जाती है। कोई म्यूजिक में इंटेलिजेंट होता है, कोई आर्ट में होता है, कोई किसी तरह से होता है, कोई किसी तरह से। तो आठ तरह की बुद्धि पे इन्होंने बात की है। इन्होंने क्या है कि बुद्धि कैसी होती है, मल्टी डायमेंशनल होती है। कैसी? मल्टी डायमेंशनल, बहुआयामी, ठीक है, यानी कई तरह की बुद्धि पाई जाती है। ठीक है, तो थर्ड ऑप्शन के साथ हम जाएंगे गार्डनर। ठीक है, थर्ड ऑप्शन हमारा करेक्ट है। आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्स बताइए। लास्ट में स्कोर भी बता के जाना कि कितने आपके सही हुए, और ये मत सोचना कि अगर गलत हुए हैं तो हमारे इतने कम नंबर हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ये एक ओवरव्यू है, पता चल जाएगा कि हमारा बेसिक कितना क्लियर है, है ना भाई। देखो वैसे तो हमने ये थ्योरी बीएड में पढ़ी है, जिसने बीटीसी की होगी बीटीसी में पढ़ी है, लेकिन ये है कि टाइम टू टाइम चीज़ें भूल जाते हैं, तो रिवाइज करना ज़रूरी है, है ना। बताइए question number six, dyslexia has difficulty in, ये तो सबकी टिप्स पे होगा। डिसलेक्सिया में कठिनाई होती है एक्सप्रेशन, सेकंड ऑप्शन है रीडिंग स्पेलिंग यानी पढ़ना या वर्तनी, थर्ड है स्पीकिंग यानी बोलना, फोर्थ स्टैंडिंग यानी खड़े होना। तो भाई डिसलेक्सिया क्या है, रीडिंग डिसऑर्डर है। क्या है, रीडिंग डिसऑर्डर है, यानी बच्चा क्या है, सा को वाज पढ़ता है या फिर वाज को सा पढ़ता है, गॉड को डॉग पढ़ रहा है, डॉग को गॉड पढ़ रहा है। ठीक है, तो उसके क्या है, स्पेलिंग मिस्टेक करता है और पढ़ने में दिक्कत होती है। तो सेकंड ऑप्शन हमारा करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन बताइए, क्वेश्चन नंबर सेवन, ये तो पेडागोजिकल एस्पेक्ट से ही है। बताइए which of the following is not the role of teacher in inclusive classroom, ये तो पेडागोजी का ही क्वेश्चन है। निम्नलिखित में से कौन सा समावेशी कक्षा कक्ष में शिक्षक की भूमिका नहीं है, नॉट पूछा है, बताओ भाई। फर्स्ट ऑप्शन है teacher should not pay attention to differently abled children, यानी शिक्षक को विकलांग बच्चों पर ध्यान नहीं देना चाहिए, उन्हें इग्नोर कर देना चाहिए कि भैया तुम विकलांग हो, अलग बैठे रहो, चुप बैठे रहो। सेकंड ऑप्शन है make adequate seating arrangement according to the requirement of the child, यानी बच्चे की आवश्यकता के अनुसार बैठने की पर्याप्त व्यवस्था करें। थर्ड ऑप्शन है teacher should devote extra time to teaching learning disabled, कि क्या है, शिक्षक को विकलांगों को पढ़ाने के लिए अतिरिक्त समय देना चाहिए। फोर्थ ऑप्शन है teacher should encourage the children, यानी शिक्षक को क्या है, बच्चों को प्रोत्साहित करना चाहिए। तो बताइए कौन सा ऑप्शन ठीक होगा, किसके अकॉर्डिंग, इंक्लूसिव क्लासरूम के अकॉर्डिंग, यानी समावेशी कक्षा कक्ष के अनुसार। भाई क्या है, बच्चों को प्रोत्साहित भी करना चाहिए टीचर को, क्या है, जिससे कि बच्चों का इंटरेस्ट भी डेवलप हो, बच्चे अच्छे से पढ़ें। और क्या है, शिक्षकों को विकलांग को पढ़ाने के लिए अतिरिक्त समय देना चाहिए, भाई उन पर थोड़ा सा एक्स्ट्रा एफर्ट्स लगाना चाहिए, है ना, जो डिसेबल्ड बच्चे हैं, और उनकी आवश्यकता के अनुसार क्या है, सीटिंग अरेंजमेंट करें। भाई किसी बच्चे को कम दिख रहा है तो उसे आगे बैठाएं, या फिर कम सुन रहा है तो उसे फर्स्ट बेंच पर बैठाएं, ठीक है। और बिल्कुल भी नहीं दिख रहा है तो उसे ब्रेल का प्रावधान कराएं या फिर टेक्टाइल मटेरियल दिलवाएं। लेकिन ये बात गलत है कि क्या है, विकलांग बच्चों पर बिल्कुल भी ध्यान नहीं देना चाहिए, तो ऐसा इंक्लूसिव क्लासरूम में नहीं होता है। तो फर्स्ट ऑप्शन हमारा सही है, यानी यही गलत है यही सही है, नोट पूछा है तो फर्स्ट ऑप्शन के साथ हम जाएंगे, ठीक है।
आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर एट बताइए। Question number eight, in the class questioning by student, यानी कक्षा में छात्रों द्वारा पूछताछ क्या है, इसे बढ़ावा देना चाहिए यानी शुड बी एनकरेज, प्रोत्साहित किया जाना चाहिए। सेकंड ऑप्शन है शुड बी डिस्करेज यानी निराश होना चाहिए। थर्ड ऑप्शन है शुड नॉट बी अलाउड यानी अनुमति नहीं दी जानी चाहिए। फोर्थ ऑप्शन है शुड बी स्टॉप्ड यानी बंद कर देना चाहिए। तो भाई क्वेश्चनिंग ज़्यादा से ज़्यादा करनी चाहिए, इससे क्या है बच्चे की थिंकिंग भी डेवलप होती है और बच्चे के अंदर ये हैबिट आ जाती है कि उसे ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन पूछने चाहिए टीचर से, है ना। तो इसे क्या करना चाहिए, इसे एनकरेज करना चाहिए यानी प्रोत्साहित किया जाना चाहिए। तो फर्स्ट ऑप्शन के साथ हम जाएंगे, फर्स्ट ऑप्शन हमारा करेक्ट है, ठीक है। आगे चलते हैं, सेकंड लास्ट क्वेश्चन है, दस ही क्वेश्चन हम रखेंगे, आप बताइएगा कि आपके दस में से कितने सही हुए हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर नाइन बताइए, growth of a child is mainly related to, एक बच्चे की वृद्धि मुख्य रूप से संबंधित है, बताओ किससे संबंधित है? सोशल डेवलपमेंट से यानी सामाजिक विकास। सेकंड ऑप्शन है फिजिकल डेवलपमेंट यानी शारीरिक विकास। थर्ड ऑप्शन है मॉरल डेवलपमेंट यानी नैतिक विकास। फोर्थ ऑप्शन है इमोशनल डेवलपमेंट यानी भावनात्मक विकास। तो बताइए कौन सा एक ऑप्शन ठीक है, बच्चे का जो वृद्धि होती है वो किससे जुड़ी हुई है, बताओ भाई। वृद्धि हमारे शरीर की होती है तो शरीर से ही तो जुड़ी होगी यानी शारीरिक विकास, हमारे शरीर की तो वृद्धि होती है, दिमाग थोड़ी बढ़ता है, बढ़ेगा तो इतना मोटा नहीं हो जाएगा दिमाग, है ना, हमारे शरीर की वृद्धि होती है, ठीक है। तो ये क्या है, फिजिकल डेवलपमेंट, ठीक है। तो सेकेंड ऑप्शन हमारा करेक्ट है यानी शारीरिक विकास। लास्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टेन। वैसे तो ये सौ क्वेश्चन की मैंने सीरीज रखी है, फिलहाल अभी हम दस ही क्वेश्चन करेंगे, इससे आपको एक आइडिया मिल जाएगा कि इस तरह के क्वेश्चन देखने को मिलते हैं, ठीक है। बताओ, which of the following theory is also known as theory of reinforcement, यानी निम्नलिखित में से किस सिद्धांत को सुदृढ़ीकरण के सिद्धांत के रूप में भी जाना जाता है, शायद इसे पुनर्बलन भी कहते हैं रीइंफोर्समेंट को। बताइए, फर्स्ट ऑप्शन है stimulus response theory, second option है classical conditioning theory, third option है ऑपरेंट कंडीशनिंग थ्योरी यानी क्रिया प्रसूत अनुबंधन सिद्धांत, फोर्थ ऑप्शन है थ्योरी ऑफ इनसाइट यानी अंतर्दृष्टि का सिद्धांत। तो बताइए किसे कहा जाता है थ्योरी ऑफ रीइंफोर्समेंट, बताओ भाई, बताइए। ऑप्शन नंबर थ्री के साथ हम जाएंगे, थ्योरी ऑफ रीइंफोर्समेंट कहा जाता है क्रिया प्रसूत अनुबंधन सिद्धांत, ठीक है। हिंदी में थोड़ी सी गड़बड़ इसलिए लगती है क्योंकि गूगल भी बहुत बार गलत ट्रांसलेशन कर देता है। कल जब मैं बीएड का पढ़ा रही थी तो उसमें क्रो एंड क्रो ने डेफिनेशन दी थी तो नीचे लिख रहा था को आर कोआ, तो इस तरह से गूगल ट्रांसलेट करता है। तो थर्ड ऑप्शन के साथ हम जाएंगे, थर्ड ऑप्शन हमारा करेक्ट है, ठीक है। तो इसी तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं UPTET में। ये सीरीज हमारी कुछ दिन तक चलेगी, दस दस क्वेश्चन हम डेली करेंगे, ना ही क्लास बड़ी होगी ना ही आपको बोरिंग लगेगी और क्या है मज़ा भी आएगा। और आगे हम करेंगे थ्योरीज की, बहुत जल्द इसकी थ्योरी स्टार्ट करने वाली हूँ मैं, टॉपिक वाइज कराऊंगी, एक भी टॉपिक आपका नहीं छूटेगा, ठीक है। और अगर आप चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें और शेयर भी किया करें अपने दोस्तों के साथ। देखो जो लोग बीएड फर्स्ट ईयर में या बीटीसी में हैं तो वो तो ग्रुप में जुड़े हुए हैं और ग्रुप में इतने सारे बच्चे होते हैं, तो सभी को बताइए, सभी के पास शेयर भी किया करें, ठीक है। तो थोड़ा सा सपोर्ट करिए, आप लोगों का सपोर्ट मेरे लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। बाय बाय, टेक केयर, पढ़ते रहिए, मुस्कुराते रहिए और हंसते रहिए, ठीक है।